My name is Nikita Bajaj and I am your chemistry educator at LearnKaro Classes. तो बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं D and F block elements के एमसीक्यूज। जल्दी से सारे बच्चे ज्वाइन कर लेंगे, हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो बच्चों D and F block को आज हम पढ़ने वाले हैं, आज इसके एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। The general outer electronic configuration of the transition metal elements is. अब आपको यहाँ बताना है कि general electronic configuration, general outer electronic configuration का आपको बताना है ट्रांजिशन एलिमेंट्स की, कि आपको क्या है जनरल ट्रांजिशन एलिमेंट्स की आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। चार ऑप्शंस है हमारे पास, N minus one D one to ten, या फिर N minus one D ten N S two, N minus one D one to ten N S one two two, या फिर N minus one D five N S one. Good afternoon Khushboo, जल्दी से बच्चा आंसर करो, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। चार ऑप्शंस गिवन है आपके पास, आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बतानी है हमें। ट्रांजिशन एलिमेंट्स यानी डी Block Elements के जितने भी जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी जनरल आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी। तो बच्चा देखते हैं करेक्ट ऑप्शन इसका क्या होगा। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, n minus one D one to ten, यानी कि डी के इलेक्ट्रॉन्स वन टू टेन तक फिल्ड होंगे n minus one and N S one to two, यानी कि अगर एग्जाम्पल हम बात कर रहे हैं थ्री डी ट्रांजिशन सीरीज की अगर हम बात कर रहे हैं तो three D one to ten and four S one to two, ठीक है। तो क्या करेक्ट ऑप्शन होगा इसका, N minus one D. Hi Amrit, बच्चा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं हम डी एंड एफ ब्लॉक के, सारे बच्चे मुझे आंसर करेंगे करेक्टली। अगर करेक्ट आंसर नहीं भी पता है आपको तो इनकरेक्ट ही सही, बट करेंगे कोशिश सारे बच्चे ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके, ठीक है। तो n minus one D one to ten N S one to two, ये है सी ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर है। Electronic configuration, outer electronic configuration D and F block elements का जनरल यही रहता है। And in general the electronic configuration, अब ये जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको मैंने बताया n minus one का यहाँ पर क्या मतलब है। n minus one का मतलब है कि इनर डी ऑर्बिटल की हम बात कर रहे हैं। मैम ऑप्शंस सही से लिखें बच्चे, आपके पास चार ऑप्शंस गिवन है यहाँ पर, आपको इसमें से करेक्ट ऑप्शन बताना है, ठीक है। सारे ऑप्शंस तो करेक्ट आपको मिलेंगे ही नहीं ना यहाँ पर, ऑब्वियसली सिर्फ एक ही करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर आपका क्या है, n minus one D one to ten N S two, ठीक है।
अब एक इनकी इसकी अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर क्या है, N minus one D ten, सीधा डी टेन कैसे हो सकता है, डी वन भी हो सकता है, वन से लेके टेन तक होता है, इसीलिए डी वन टू टेन आएगा। एंड अगर इसकी बात कर लें तो इसमें भी सिर्फ एस वन ही है, एस वन भी हमें नहीं पता कि ये कौन से स्पेसिफिक इलेक्ट्रॉन का होगा, जहाँ जो भी आपकी एन की वैल्यू होगी ये उस पर डिपेंड है। एन आपका थ्री है, फोर है, फाइव है, तो उसके अकॉर्डिंग ये सिर्फ एक एलिमेंट की कॉन्फ़िगरेशन आएगी। लेकिन अगर मान लो एन एस टू है तो एन एस टू वाला इलेक्ट्रॉन की कॉन्फ़िगरेशन कहाँ जाएगी, वो तो जनरल में ही कवर होनी चाहिए ना, तो वो कवर नहीं हो रही है, इसीलिए जनरल में आपका सिर्फ एक करेक्ट ऑप्शन क्या बच रहा है यहाँ पर, सिर्फ एक सी ऑप्शन ही आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर इसीलिए है, क्योंकि जनरल का मतलब यही होता है बच्चे कि उसमें सारे एलिमेंट्स कवर हो जाने चाहिए। किसी भी चीज़ का जनरल फॉर्मूला जब हम लिखते हैं तो जनरल फॉर्मूला में उसके जितने भी रिलेटेड एलिमेंट्स हैं उसके सबका आंसर उसके अंदर आना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए आपके जो डी एलिमेंट्स हैं इनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये है एंड आउटर मोस्ट आपकी यहाँ पर एन एस ऑर्बिटल है, ठीक है, जिसमें एक या फिर दो इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं। ओके बच्चे, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the general electronic configuration of the D block elements. अब आपको यहाँ बताना है, मैम मैंने समझा भी राइट साइड में लिखा इसलिए रॉन्ग हो गया, कोई बात नहीं बच्चा। What is the general electronic configuration of the D block elements? Good afternoon Vasu. बच्चा जल्दी से आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का, बहुत इजी क्वेश्चन है। General electronic configuration D block elements की अब यहाँ से आपको बतानी है। अब ये दोबारा से आपको सेम क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन यहाँ पर आपके पास थोड़ा सा ऑप्शंस अलग अलग हैं। अब आपको यहाँ पर पी ब्लॉक के लिए भी दे रखी है, देखो N S two N P one two six and N minus two F one two fourteen, N minus one D zero to ten, N S two N S one two two and N minus one D one two ten, N S zero two two. क्या करेक्ट ऑप्शन होगा इसका बच्चा? ए ऑप्शन करेक्ट होगा, वेरी गुड, ए ऑप्शन ही इसका करेक्ट होगा। डी ब्लॉक के जनरल कॉन्फ़िगरेशन यही रहेगी, N minus one D one two ten N S zero two two. And D block को हम एलिमेंट्स डी ब्लॉक के क्यों बोलते हैं कि ये डी Block Elements क्यों हैं, क्योंकि four D five D six D subshells उसमें आती हैं, three D four D five D six D ये चारों सबशेल्स में सारे एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसी के अंदर आ जाते हैं एंड इनको हमेशा इनकम्प्लीट होना चाहिए। एफ सी एफ ब्लॉक नहीं बचा, यहाँ पर आपको डी ब्लॉक के लिए पूछा गया था, डी ब्लॉक की कॉन्फ़िगरेशन पूछी गई थी, ठीक है। तो यानी कि आपका डी ब्लॉक का आपको कॉन्फ़िगरेशन जनरल डी ब्लॉक की ही यहाँ पर बतानी है, ठीक है बच्चा। ओके वासु, एफ ब्लॉक का नहीं बताना है बच्चे, आपको डी ब्लॉक का बताना है। तो यानी कि इनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपकी डी ब्लॉक की क्या है, N minus one D one two ten, N आपकी यहाँ पर आउटर मोस्ट शेल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे, how many series of transition elements are present in the periodic table? Ma'am zero two two हो गया, वन टू टू।
देखो बच्चे फोर एस अगर आपका जीरो है तो वो आपको लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें three D ten four S zero, तो ये चीज़ अंडरस्टूड है कि फोर एस जीरो लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, यानी सिक्स एस में कोई इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी नहीं है। लेकिन अब जब इसके नेक्स्ट एलिमेंट होगा तो वो क्या होगा, three D ten four S one, यानी कि या तो इलेक्ट्रॉन इसमें एस में एक होगा या फिर एस में इलेक्ट्रॉन दो होंगे, तो इसीलिए आपका क्या आएगा N S one two two, ठीक है, वन टू टू होगा, जीरो टू टू नहीं होगा, वन टू टू होगा। ओके बच्चा, ओके खुशबू समझ आ गया आपको? मैम आंसर ए है, पर मैं बोल रहा ऑप्शन सी एफ ब्लॉक है। हाँ बच्चा, ऑप्शन सी आपका जो उस क्वेश्चन में था वो एफ ब्लॉक की कॉन्फ़िगरेशन थी, लेकिन क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया था, डी ब्लॉक की कॉन्फ़िगरेशन पूछी गई थी। ओके, एंड अब वापस से आ जाओ इस क्वेश्चन पे। प्रेजेंट मैम, ओके सौरभ, आपको भी बच्चा आंसर करने हैं, पार्टिसिपेट करना है, हर एक एक बच्चा क्लास में पार्टिसिपेट करेगा आंसर्स में। अब आपको बताना है यहाँ पर how many series of transition elements are present in the periodic table. अब आपको बतानी है कि कितनी सीरीज प्रेजेंट है ट्रांजिशन एलिमेंट्स की पीरियोडिक टेबल में। जल्दी से करेक्ट ऑप्शन बताएंगे इसका बच्चे, वन टू थ्री या फिर फोर। इनमें से कौन से करेक्ट ऑप्शंस होंगे बच्चे, कितनी सीरीज ट्रांजिशन एलिमेंट्स की प्रेजेंट है? ट्रांजिशन एलिमेंट्स के जो भी एलिमेंट्स आ रहे हैं उसकी सीरीज बतानी है, एक सीरीज है, दो है, तीन है या चार है। क्या करेक्ट ऑप्शन होगा इसका बच्चा, जल्दी बताओ मुझे, जल्दी से आंसर करेंगे, बहुत इजी क्वेश्चन है। अभी अभी मैंने आपको पीछे बताया था, four series, yes very good बच्चा, very good, four series, yes Amrit, चार सीरीज होती हैं बच्चे आपकी डी ब्लॉक में, चार सीरीज होती हैं। कौन सी? Three D series, four D series, five D series and six D series. नहीं बच्चे, चार सीरीज होती है Suryansh, three D, four D, five D and six D, ठीक है। ये चारों सीरीज आपकी किसके अंदर आती हैं? डी ब्लॉक में। वेरी गुड नीरज बच्चा, वेरी गुड। तो हमारे को पता है कि जो एस और पी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं जिन्हें हम यूजुअली कॉलम्स या फिर ग्रुप्स में डिस्कस करते हैं, लेकिन जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं उन्हें हम बहुत बेटर तरीके से कैसे डिस्कस करते हैं, हॉरिजॉन्टल सीरीज में। आपको पता है हॉरिजॉन्टली पीरियोडिक टेबल देखोगे अगर तो हॉरिजॉन्टली सीरीज आती है डी ब्लॉक एलिमेंट्स की, तो उस डी ब्लॉक एलिमेंट्स की आपके पास हॉरिजॉन्टली चार सीरीज आती हैं total, three D, four D, five D and six D sub levels, यानी कि एंड इनके पीरियड्स कौन से होते हैं, fourth, fifth, sixth and seventh periods. Okay बच्चा, तो इसीलिए चार सीरीज आती हैं आपकी डी Block Elements में। आगे चलते हैं, which of the following elements is not a transition element. अब इसमें से बच्चा आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। जल्दी से करेक्ट आंसर बताएंगे इसका, कौन सा एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट आपका नहीं होगा।
क्या करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए इसका? कौन सा एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है? सबसे पहले तो बच्चे आपको ये पता होना चाहिए कि ट्रांजिशन एलिमेंट की डेफिनेशन क्या होती है। C option, very good, C option correct होगा। वेरी गुड वासु बच्चा। यहाँ पर आपको क्या बताना था बच्चे, कौन सा एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। अब ट्रांजिशन एलिमेंट की डेफिनेशन क्या है कि जिसके इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल होंगे वही ट्रांजिशन एलिमेंट्स होंगे। हेलो खुशी बच्चा, हेलो खुशी। तो आपको पता होना चाहिए कि जिसके भी इनकम्प्लीट डी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी जिन एलिमेंट्स की, उन्हीं को ही हम कहेंगे कि वो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं। एंड आयरन की बात करें, मैंगनीज की बात करें, जिंक की बात करें एंड सिल्वर की बात करें तो जिंक का कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल होता है। आप सबको पता है, यस खुशी बिल्कुल करेक्ट बचा, इसका कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल है जिंक का, बिल्कुल completely filled three D ten, three D ten completely filled इसका ऑर्बिटल है जिंक का, इसीलिए इसको हम ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट नहीं बोलेंगे। बाकी इन सब के इनकम्प्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स हैं, ठीक है। तो जिंक का यही चीज़ अभी मैंने आपको बताई कि सारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स आपके बच्चा डी Block Elements जो भी हैं, डी ब्लॉक में जितने एलिमेंट्स आ रहे हैं वो सारे आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं, लेकिन सारे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स, यहाँ पर इसका रिवर्स ट्रू नहीं है कि सारे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स को बच्चे हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। अब जैसे कि इस पर आ जाओ, जिंक पर आ जाओ, जिंक की मैंने आपको अभी बताई कि इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो फुली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स की है, तो फुली फिल्ड डी ऑर्बिटल है इसीलिए इसका यहाँ पर इसे ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट नहीं बोलेंगे। लेकिन अब अगर हम सिमिलरली जिंक प्लस टू आयन की बात कर लें, इसकी भी फुली डी कॉन्फ़िगरेशन है थ्री डी टेन, ठीक है, एंड ये एक स्टेबल आयन तो है एंड इसकी कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स भी हैं। Also the metal does not exhibit any variable valency. अब इस मेटल की कोई भी वेरिएबल वैलेंसी भी नहीं है क्योंकि ये ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट है ही नहीं। एक और पहचान ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स की ये है कि वो वेरिएबल ट्रांजिशन सीरीज दिखाते हैं, variable variable oxidation state show करते हैं, प्लस वन से प्लस सेवन तक शो करते हैं एग्जाम्पल। तो यानी कि इस जिंक को ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं बोलेंगे क्योंकि इसकी फुली फिल्ड डी ऑर्बिटल है। ओके बच्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which of the following elements belong to the first transition series of the periodic table? First transition series कौन सी होती है आपकी? Three D series. Three D series में बच्चा बताना है आपको इनमें से कौन सा एलिमेंट आपका थ्री डी सीरीज में बिलोंग करता है। हाय जुनैद, हाय जुनैद बच्चा, जल्दी से आंसर करेंगे इसका, वैनेडियम या फिर जेड आर या फिर टी ए या फिर वाई।
ये इनके सिंबल्स गिवन है आपको, आपको जल्दी से बताना है। V vanadium, yes very good Khushi बच्चा, very good, vanadium, yes exactly. इसका बच्चे करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? वैनेडियम, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। यस, थ्री डी सीरीज से है खुशी, ये थ्री डी सीरीज से है। तो बच्चे जो थ्री डी सीरीज के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी एलिमेंट आ रहा है इसमें, वही आपको करेक्ट ऑप्शन बताना था फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज यानी थ्री डी सीरीज में। तो जितने भी एलिमेंट्स की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थ्री डी की है वो सारे फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में आएंगे। आपको पता ही है कि कौन से कौन से एलिमेंट्स कहाँ से स्टार्ट होते हैं। स्कैंडियम से स्टार्ट होता है बच्चे थ्री डी सीरीज आपकी twenty one atomic number and कहाँ तक जाती है? जिंक तक जाती है atomic number thirty. Yes very good Amit, very good Junaid, very good Neeraj बच्चे सबने करेक्ट आंसर दिया है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। आगे चलते हैं। Which of the following elements belong to the second transition series of the periodic table? अब आपको बताना है यहाँ पर बच्चा कि इनमें से कौन सा एलिमेंट सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज का है, कौन सा एलिमेंट सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज का है यहाँ पर, लैंथेनम, नेबेलियम या फिर निकल या फिर गोल्ड। जल्दी से बताएंगे बच्चा सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज का कौन सा एलिमेंट है इसमें से, यानी कि अब किसकी बात हो रही है यहाँ पर, फोर डी सीरीज की। मैम शायद कमेंट स्लो है इसलिए आपको लेट आंसर मिल रहा है, हो सकता है बच्चा, कोई बात नहीं, डजेंट मैटर, लेट आंसर भी मिल रहा है लेकिन एटलीस्ट आप लोग आंसर कर रहे हो, वो अच्छी बात है। तो यहाँ पर अब आपको सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज का बताना है बच्चे, लैंथेनम, नोबेलियम, निकल या फिर गोल्ड। नो बच्चा, नो बच्चा, गोल्ड नहीं बच्चा, करेक्ट आंसर इसका डी ऑप्शन होगा, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। देखो आपकी जो सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज होती है आपको थोड़ा थोड़ा एटलीस्ट रफली आइडिया होना चाहिए। एटलीस्ट एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बोलूँगी कि बच्चा थ्री डी सीरीज़ आपको पूरी याद होनी चाहिए, स्कैंडियम से लेके जिंक तक, स्कैंडियम से लेके पूरी जिंक तक आपको याद होनी चाहिए ये वाली सीरीज़, थ्री डी सीरीज़ पूरी याद होनी चाहिए क्योंकि इसके क्वेश्चंस आपको एग्जाम में ज़रूर आएंगे, ठीक है। थ्री डी सीरीज़ से ही मोस्टली सारे क्वेश्चंस निकलते हैं। फिर बात करूं अगर मैं फोर डी एंड फाइव डी की एंड सिक्स डी की, तो थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, एटलीस्ट थोड़ा सा आइडिया ये होना चाहिए कि कौन सा एलिमेंट फोर डी में है, कौन सा फाइव डी में है, कौन सा सिक्स डी में है। लो सबका गलत हो गया, कोई बात नहीं बच्चे, सबका गलत हो भी गया तो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एटलीस्ट आप लोग यहाँ पर पढ़ने आए हो, समझने ही आए हो, है ना। तो देखो second transition series four D series में आपके पहले तो ये वाले सारे एलिमेंट्स आते हैं, इनको देखो ध्यान से, यहाँ से लेके कैडमियम तक, ये टर्बियम से कैडमियम तक आपके जितने भी एलिमेंट्स हैं ये सारे आपके किस में आते हैं, एटॉमिक नंबर थर्टी नाइन से एटॉमिक नंबर फोर्टी एट तक। ये आप please tell the elements of four D, यही है बच्चा फोर डी सीरीज के ये एलिमेंट्स हैं आपके, यहाँ से लेके आपके थर्टी नाइन एटॉमिक नंबर से लेके कैडमियम तक। ओके खुशी बच्चा, ये सारे एलिमेंट्स आपके फोर डी सीरीज में आते हैं। पीरियोडिक टेबल भी आप चेक करोगे तो आपको उसमें फोर डी सीरीज ये पूरी दिख जाएगी, ठीक है। तो आपका इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, एन बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। ये सारे आपके elements four D thirty nine atomic number से स्टार्ट हो रहे हैं, या वीटर्बियम से लेके कैडमियम तक। ओके बच्चा, आगे चलते हैं। Which of the following elements Which of the following elements belong to the third transition series? अब थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का बताना है बच्चे आपको कि थर्ड ट्रांजिशन सीरीज जो पीरियोडिक टेबल की है, अब उसमें कौन से एलिमेंट्स बिलोंग कर रहे हैं, यानी अब आपको फाइव डी का बताना है। अभी अभी मैंने आपको यही चीज़ बताई, देखो बच्चा थ्री डी का क्वेश्चन भी आएगा, फाइव डी का भी आएगा, फोर डी का भी आएगा, तो इसीलिए थोड़ा आइडिया ज़रूर होना चाहिए कि कौन से फोर डी सीरीज़ के कौन से एलिमेंट्स हैं, फाइव डी के कौन से एलिमेंट्स हैं। तो अब जल्दी से मुझे बताओ बच्चे, इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, कौन सा फाइव डी सीरीज़ का यहाँ पर एलिमेंट प्रेजेंट है। चार ऑप्शन है आपके पास, S C, R, R H, T C या फिर आर ई। ए ऑप्शन नो बच्चा, ए ऑप्शन स्कैंडियम कैसे हो सकता है बच्चे? स्कैंडियम तो आपका थ्री डी सीरीज का एलिमेंट है, स्कैंडियम हो ही नहीं सकता है। क्या करेक्ट आंसर होगा इसका बच्चे, जल्दी बताएंगे। Five D series, five D series बतानी है आपको। तो बच्चे इसका करेक्ट ऑप्शन आपका होगा बी, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, बी ऑप्शन आर ई इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। Very good Suryansh, very good बच्चे। थर्ड ट्रांजिशन सीरीज आपकी फाइव डी सीरीज होती है जिसमें फाइव डी सब लेवल्स हैं, उसमें दस एलिमेंट्स आपके सिक्स पीरियड के प्रेजेंट हैं, ठीक है। फाइव डी सीरीज में आपका पीरियड कौन सा होगा, सिक्स पीरियड, यानी कि एन माइनस वन डी था ना, एन माइनस वन डी था, यानी एन यहाँ पर क्या है आपका सिक्स है, तो फाइव डी एलिमेंट्स होंगे। मैम क्वेश्चन में तो थर्ड लिखा है, नहीं बच्चा देखो ध्यान से पढ़ो, आपको सम, समझना है आपको क्वेश्चन में पहले कि थ्री डी सीरीज अलग है आपकी, देखो कंफ्यूज नहीं होना है। थ्री डी सीरीज जो है हमारी, ये आपकी कौन सी सीरीज है, फर्स्ट सीरीज है, ये हमारी फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है, ठीक है। क्वेश्चन में बिल्कुल सही लिखा है बच्चे, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है आपकी, ये आपकी three D first transition series है, फोर डी आपकी सेकंड ट्रांजिशन सीरीज है एंड आपकी five D third transition series है, ठीक है बच्चा। तो आपसे क्वेश्चन में थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का पूछा गया है कि थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का मतलब थ्री डी नहीं है, ठीक है। थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का मतलब यहाँ पर आपका क्या होगा बच्चे, फाइव डी की तीसरी ट्रांजिशन सीरीज कौन सी है, पहली थ्री डी है, दूसरी फोर डी, तीसरी फाइव डी, ठीक है। तो थर्ड ट्रांजिशन सीरीज आपकी फाइव डी सीरीज है, ठीक है। तो फाइव डी सीरीज का आपको यहाँ पर बताना है कि इसमें से कौन सा एलिमेंट फाइव डी सीरीज का था। तो यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से बच्चे स्टार्ट हो रहे हैं फाइव डी सीरीज के एलिमेंट्स, लैंथेनम से लेके यहाँ पर 57 एटॉमिक नंबर से लेके आपके 80 तक यहाँ पर जा रहे हैं ये एलिमेंट्स, ठीक है, मरकरी तक। लास्ट आपका एलिमेंट कौन सा है यहाँ पर, मरकरी। ओके बच्चा, तो इसीलिए यहाँ पर आर ई इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा, ये रहा, ठीक है। तो इसीलिए इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा बच्चे, बी पार्ट क्वेश्चन होगा। मैम हिंदी में भी क्वेश्चन को बताया बच्चे, मैं आपको हिंदी में एक्सप्लेन जरूर कर रही हूँ क्वेश्चन को साथ के साथ। ओके, आगे चलते हैं। What is the first element of the fourth transition series in the periodic table? ठीक है, अब आपको यहाँ बताना है बच्चे, फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज का आपको फर्स्ट एलिमेंट बताना है। फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज का फर्स्ट एलिमेंट बताना है आपको बच्चे, जल्दी से करेक्ट ऑप्शन बताएंगे इसका। फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज कौन सी है आपकी? Six D. Six D transition series का आपको पीरियोडिक टेबल में सबसे पहला एलिमेंट बताना है बच्चा, क्या होगा करेक्ट ऑप्शन आपका? स्कैंडियम, एक्टिनियम, लैंथेनम या फिर ये ट्रियम, ये टर्बियम। जल्दी बताओ बच्चा, चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन होगा? First element fourth transition series का, फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज का फर्स्ट एलिमेंट। देखो स्कैंडियम तो आपका थ्री डी का फर्स्ट एलिमेंट है, ये हो नहीं सकता, ये टर्बियम भी नहीं हो सकता। फिर आपका इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? एक्टिनियम। सी ऑप्शन नहीं बचा, एक्टिनियम इसका करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पर, ठीक है। देखो जो फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज है या फिर सिक्स डी सीरीज की हम बात कर रहे थे कि सिक्स डी सीरीज ही हमारी फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज होती है, corresponding to filling of the six D subshells, ठीक है। फोर्थ एक्टिनियम होगा बच्चे, राकेश एक्टिनियम होगा। सिक्स डी सबशेल आपकी स्टार्ट कहाँ से हो रही है? एक्टिनियम से, जिसका एटॉमिक नंबर 89 है। सिक्स डी का बताना है बच्चे हमें, ठीक है, सिक्स डी का। तो यानी कि यहाँ पर आपके एलिमेंट्स एटॉमिक नंबर 104 से आगे के जितने भी होंगे वो इसके आगे चलते जाएंगे, ठीक है। एंड जो आपके सेवेंथ पीरियड है पीरियोडिक टेबल का, उसी के कॉरेस्पॉन्ड कर रहा है ये आपका सिक्स डी लेवल, ठीक है। तो यानी कि बच्चा एक्टिनियम ही करेक्ट ऑप्शन होगा इसका। एक्टिनियम आपका एटॉमिक नंबर क्या है उसका? 89। एंड यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि आपको बताना है फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज का फर्स्ट एलिमेंट, ठीक है। कोई बात नहीं बच्चा, सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका, ठीक है। आगे चलते हैं। What is the nature of the transition metal elements. अब आपको नेचर बतानी है ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स की, मेटालिक, नॉन मेटालिक, मेटलॉइड्स या फिर varies from element to element. एक नेचर पूछी गई है कि नेचर कैसी है ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स की, मेटालिक नेचर है, नॉन मेटालिक नेचर है, या मेटलॉइड्स हैं, या फिर varies from element to element. क्या ऑप्शन करेक्ट होगा इसका बच्चा जल्दी बताएंगे। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए? मेटालिक नेचर होती है उनकी, या नॉन मेटालिक नेचर है, या मेटलॉइड्स है। मेटलॉइड का मतलब होता है कि मेटालिक एंड नॉन मेटालिक दोनों प्रॉपर्टीज शो करते हैं, या फिर कुछ भी हो सकता है, एलिमेंट पर वेरी करेगा कि वो मेटालिक है या नॉन मेटालिक है। A option very good Amrit बच्चा, वेरी गुड बच्चा। करेक्ट ऑप्शन इसका क्या होगा आपका? मेटालिक, ठीक है, मेटालिक नेचर होती है ठीक है, मेटालिक क्यों है? क्योंकि जनरल सी बात है कि ये सारे मेटल एलिमेंट्स हैं, ठीक है, ये सारे क्या हैं, मेटल्स है, तो ऑब्वियसली ट्रांजिशन एलिमेंट्स आपके हमेशा ट्रांजिशन मेटल्स ही कहलाए जाते हैं। तो बच्चे very good, very good Neeraj, very good Junaid, सबने करेक्ट आंसर दिया है। तो देखो बच्चे, ट्रांजिशन मेटल्स ही नहीं इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये मेटालिक नेचर के होते हैं। मेटालिक नेचर का मतलब जो मेटल्स हैं उनकी नेचर कैसी होगी, मेटालिक होगी। And they display typical metallic properties. इनकी अगर आप प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं हम इस चैप्टर में जो भी, तो वो सारी प्रॉपर्टीज़ किसकी कॉरेस्पॉन्ड करती हैं, मेटालिक प्रॉपर्टीज़ के। एंड साथ ही साथ लेस रिएक्टिव भी हैं ये मेटल्स के कंपैरिजन में जो ग्रुप वन एंड ग्रुप टू के हैं, यानी एस Block Elements के कंपैरिजन में ये स्टिल थोड़े कम रिएक्टिव हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही रिएक्टिव नहीं है। मेटालिक प्रॉपर्टीज़ इनमें भी होती हैं, इसीलिए इनकी कैसी नेचर है सबकी, मेटालिक नेचर है। ओके, वेरी गुड नीलू बच्चा, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन ए ऑप्शन था। Which of the following are D block elements but not regarded as transition elements? अब इसमें से आपको ये ऑप्शन सारे गिवन है एंड आपको बताना है कि इनमें से कौन से एलिमेंट्स हैं तो डी ब्लॉक के, लेकिन हम उन्हें ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स नहीं बोलते हैं। क्यों नहीं बोलते ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स? क्योंकि बच्चा उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फुली फिल्ड होगी। तो यही आपको इन शॉर्ट इनमें से एलिमेंट्स बताने हैं जिनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फुली फिल्ड है, तो वो ट्रांजिशन मेटल नहीं कहलाएंगे। आर यू ए जी या फिर A U zinc, R U P D या फिर जिंक, सी डी एच जी या फिर C D R H P D. Zinc, cadmium, mercury, cadmium, rhodium, palladium या फिर जिंक, रुथेनियम एंड पैलेडियम या फिर रुथेनियम, सिल्वर एंड गोल्ड। क्या करेक्ट ऑप्शन होगा इसका बच्चा? जल्दी से बताएंगे मुझे इसका correct answer. A option, B option, C या फिर डी। क्या करेक्ट आंसर होना चाहिए इसका? किसकी फुली फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी? बी ऑप्शन। नो बच्चा, नो नो नो। देखो जिंक, जिंक तो है फुली फिल्ड वाला, लेकिन रुथेनियम एंड पैलेडियम की फुली फिल्ड नहीं होती है, तो इसीलिए ये करेक्ट ऑप्शन नहीं हो सकता है। ठीक है, आपको ये तीनों एलिमेंट्स इनमें से ऐसे बताने हैं कि सिर्फ जो तीन एलिमेंट्स हैं ना, वो तीनों के तीनों ही फुली फिल्ड वाले होने चाहिए, फुली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स वाले वो तीनों एलिमेंट्स होने चाहिए। तो वो किस कौन से एलिमेंट्स हैं जल्दी बताएंगे बच्चा करेक्ट आंसर इसका? बी ऑप्शन। नो बच्चा, देखो इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बताती हूँ बच्चे, सी ऑप्शन होगा इसका correct answer, zinc, cadmium and mercury. ये याद कर लेना है तो फिर सी एस अमृत, वेरी गुड। देखो बच्चे, सिर्फ आपको ये चीज़ को ऐसा नहीं है कि हमने यहाँ पर गेस मार लिया, गेस नहीं करना है आपको, आपको यहाँ पर समझ के करना है। ठीक है, और मैं आपको बता रही हूँ कि जो जिंक है, जिंक का बिल्कुल यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम देखेंगे तो क्या आएगी, three D ten. Similarly for the cadmium and similarly for the mercury. ठीक है, फोर डी टेन, फाइव डी टेन। तो यानी कि ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स मैंने आपको अभी अभी बताया था, उनकी डेफिनेशन ही यही है कि जिनकी इनकम्प्लीट पेनल्टीमेट डी सबशेल्स होनी चाहिए, लेकिन कैडमियम, जिंक एंड मरकरी के पेनल्टीमेट शेल्स बिल्कुल फुली फिल्ड होते हैं, फुली फिल्ड होते हैं। ओके बच्चा, तो इसीलिए इनको हम डी Block Elements बोलते हैं।
जिनकी फुली फिल्ड नहीं होती है, जिनकी इनकम्प्लीटली फिल्ड होती हैं, उन्हीं को डी Block Elements बोला जाता है। एंड क्योंकि इनकी फुली फिल्ड है इसीलिए इनको हम ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स बोलते हैं। ओके बच्चा, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Why do transition metal elements form alloys so easily? Transition metal elements alloys इतना इजीली कैसे बना लेते हैं, जल्दी बताएंगे। Atomic size, orbital configuration, very light या फिर हार्ड एलिमेंट्स। तो बच्चा ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स अलॉयज इतना इजीली कैसे बना लेते हैं, उनका रीज़न क्या है, क्या रीज़न होना चाहिए इसका कि वो इतनी इजीली अलॉयज की फॉर्मेशन करते हैं? एटॉमिक साइज का फ़र्क है या फिर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन उनकी ऐसी है, या वो बहुत लाइट हैं, या फिर वो बहुत ज़्यादा हार्ड एलिमेंट्स है। बी ऑप्शन। नो शिवाय बच्चा, नो। ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन की वजह से अलॉयज़ का यहाँ पर कुछ भी लिंकिंग नहीं है। अलॉयज़ अगर बन रहे हैं तो उसके लिए साइज़ पे डिपेंड करता है, अगर साइज़ मिलते हुए होंगे, साइज़ में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, तभी वो मिलके आपस में अलॉयज़ बना सकेंगे। इसीलिए इसका ए ऑप्शन करेक्ट होगा बच्चे, ठीक है, ए ऑप्शन होना चाहिए इसका करेक्ट ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि अलॉयज एक्चुअली मेटल्स के एंड एलिमेंट्स के कॉम्बिनेशन है। वेरी लाइट नहीं बच्चा, देखो लाइट हो या हैवी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अलॉयज बनाने का मतलब होता है कि जब दो एलिमेंट्स को हम मिला रहे हैं, यानी अलॉयज क्या होते हैं, एक या मेटल या नॉन मेटल को मिलाकर एक अलग से एलिमेंट बना लिया, एक अलग से कोई चीज़ बना ली, उनको मिला दिया ना हमने, तो मिलाने के लिए उनमें सिमिलैरिटी होनी चाहिए साइज़ की। एक बहुत बड़े साइज़ का है, बहुत हैवी साइज़ का है, एक बहुत छोटे साइज़ का है, तो वो नहीं हो पाएगा सही, है ना। तो इसीलिए A option. Very good Amrit, ठीक है, very good Junaid, very good Neeraj, सबने सही आंसर दिया है। तो बच्चे एटॉमिक साइज ही वो चीज़ है जिससे अलॉयज बन सकते हैं। किसी भी कंपाउंड या सॉल्यूशन बनाने के लिए आपको साइज उनका सिमिलर होना चाहिए। तो अलॉयज भी क्या है, वो कॉम्बिनेशन ही तो है ना मेटल्स का। तो यानी कि transition metal elements are highly capable in forming because they have similar atomic size. Main reason ये है यहाँ पर बच्चे कि सिमिलर एटॉमिक साइज है ऑलमोस्ट सबका, इसीलिए यहाँ पर ये एक दूसरे की पोजीशंस को क्रिस्टल लैटिस में सब्सटीट्यूट कर लेते हैं एंड इसीलिए क्या बना लेते हैं, अलॉयज। इसीलिए ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। आगे चलते हैं, which of the following is not a property of the transition metal. अब आपको यहाँ बताना है इनमें से ट्रांजिशन मेटल्स की कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है। They are lustrous, they are malleable, they are ductile या फिर they have low boiling points. CUET exam वो सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं जो हमारी क्लास ट्वेल्थ में नहीं है। Please reply. बच्चे आपको कोई भी क्वेरी है, अगर आपको CUET exam के फॉर्म के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो बच्चा आप व्हाट्सएप कर सकते हो नंबर पर, यहाँ का जो लर्न करो का नंबर है उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो, कुछ भी क्वेरी हो, ठीक है, तो वहाँ पर आपको इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। Okay, thanks for free teaching. You are welcome बच्चा, यू आर वेलकम तनुज। देखो हमारा यही ही एम है कि हम आप सबको अच्छे से प्रेपरेशन कराएं CUET की, ठीक है।
तो जल्दी से इसका करेक्ट ऑप्शन बताएंगे। Which of the following is not a property of transition metal elements? D option, they are having low boiling points. Very good Suryansh, very good. तो बच्चे डी ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ट्रांजिशन मेटल आप सबको पता है कि लस्ट्रस भी होते हैं, मेलिएबल भी हैं, डक्टाइल भी हैं, लेकिन मेल्टिंग पॉइंट्स या बॉइलिंग पॉइंट्स की बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट्स इनके बहुत ज़्यादा कम है, ये चीज़ बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो इसीलिए ये इसकी प्रॉपर्टी नहीं है। Very good Junaid, very good Amrit, ठीक है बच्चा। तो इसीलिए करेक्ट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड तनुज, ओके बच्चा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। The transition metals exhibit all characteristics of the metals. तो अभी अभी हमने यही चीज़ देखी बच्चे कि ट्रांजिशन मेटल्स में सारे मेटल्स के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो जब सारे मेटल वाले कैरेक्टरिस्टिक्स हैं तो जो ऑप्शंस बचे हुए थे वो सारे किसके थे, मेटल के ही कैरेक्टरिस्टिक्स थे। एंड लो बॉइलिंग पॉइंट जो है वो मेटल का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, मेटल का मोस्टली हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है, मेलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, high thermal electrical conductivities, high tensile strength, ये सारी प्रॉपर्टीज किसकी होती हैं बच्चा? ये सारी प्रॉपर्टीज किसकी होती हैं? ये सारी प्रॉपर्टीज आपकी होती हैं मेटल्स की। बच्चा I have done my MSc from Panjab University, ठीक है। तो यहाँ पर इसका डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। Why the atomic radii of the second and the third transition series are almost same. अब आपको बताना है यहाँ पर कि जो atomic radii second and third transition series का है वो सेम क्यों है, सेम होने का क्या रीजन है atomic radii second and third transition series का। जल्दी से करेक्ट आंसर बताएंगे। Actinoid contraction, radioactive nature, lanthanide contraction या फिर filled d orbital. D option. No बच्चे, no Dharma, C option. Very good Amrit, very good Shivay. बच्चा लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन ही वो कारण है जिसकी वजह से इनका एटॉमिक रेडियाई ट्रांजिशन सीरीज का ऑलमोस्ट, वेरी गुड जुनैद, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सेम हो जाता है, एटॉमिक रेडियाई ऑलमोस्ट सेम हो जाता है बच्चे। रीजन यही है यहाँ पर लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। तो जैसे कि आप सबको पता ही है सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज की अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ शेल्स उसमें बढ़ती जाती हैं एंड एटॉमिक रेडियाई भी बढ़ता जाता है and the radii is greater than that of the first transition series, यानी कि सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज में शेल्स बढ़ गई, साइज बढ़ गया, उसकी वजह से फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज से वो साइज एटॉमिक रेडियाई उनका होना तो बड़ा चाहिए, लेकिन लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से इनका एटॉमिक रेडियाई ऑलमोस्ट सेम होता है, डिफरेंट नहीं होता। आप सबको पता है ये शील्डिंग इफेक्ट की वजह से ही यहाँ पर ये सारा फिनोमिना हो रहा है। थोड़ा सा मैं आपको शॉर्ट में शील्डिंग इफेक्ट का यहाँ पर कंसेप्ट बता देती हूँ। देखो बच्चा, जैसे डी एलिमेंट्स की कॉन्फ़िगरेशन है उसके अकॉर्डिंग आप सबको पता है एक एक एलिमेंट में जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स एक एक करके बढ़ते जाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स तो एक एक करके ही बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर आप न्यूक्लियस की बात करो, न्यूक्लियस में जो फोर्स जो फोर्स न्यूक्लियस का लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन्स के लिए लग रहा है वो कितना ज़्यादा है, न्यूट्रॉन्स प्लस प्रोटॉन्स। यानी कि अगर मैं एग्जांपल ले लेती हूँ यहाँ पर कि 25 या फिर 40, ये सारे एटॉमिक नंबर के जितने भी दोनों एलिमेंट्स हैं ये डी में आ रहे हैं, डी Block Elements हैं। तो अगर 40 इलेक्ट्रॉनिक, 40 एटॉमिक नंबर वाले की मैं बात करूँ तो 40 एटॉमिक नंबर वाले में न्यूट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स का जितना फोर्स हो जाएगा वो सारे का सारा फोर्स उसके लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन पे लगेगा। लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन पे लगने की वजह से क्या होगा कि वो एक इलेक्ट्रॉन अपनी खुद की ताकत लगा ही नहीं पाएगा कि वो बच सके उसके अट्रैक्शन से, तो वो इतना स्ट्रांगली न्यूक्लियस की तरफ पुल होने लगेगा कि उसका साइज़ क्या होने लगेगा, एलिमेंट्स का छोटा होने लगेगा। जैसे जैसे आप ट्रांजिशन सीरीज में साइज़ के आगे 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 बढ़ते जाओगे तो साइज़ उसके एलिमेंट्स का और ज़्यादा छोटा होता जाएगा। तो रीज़न यही है उसका सारा शील्डिंग इफेक्ट। एंड ये सारी चीज़ें मैंने जो अभी अभी आपको बताई ये हर एक एक एलिमेंट पर लग रही है, यानी कि अब मैं इसके नेक्स्ट एटॉमिक नंबर वाले एलिमेंट पर जाऊंगी तो इलेक्ट्रॉन तो एक ही बढ़ा, लेकिन पॉजिटिव फोर्स न्यूक्लियस का वो तो इत-, इतना और बढ़ गया। तो यानी कि एटॉमिक रेडियाई में कोई भी डिफरेंस ना के बराबर रहेगा, साइज दोनों का छोटा ही रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर ये रीज़न है लैंथेनॉइड कंट्रैक्शन का, शील्डिंग इफेक्ट का, कि यहाँ पर इनके एलिमेंट्स के साइज बड़े नहीं हो रहे हैं आगे आगे जाते जाते, बल्कि छोटे होते जा रहे हैं and almost similar atomic radii के हैं, ठीक है। एंड मैम धर्मा प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर दिया था डी। बच्चा प्रीवियस क्वेश्चन आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन था, वेरी गुड। अब इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, सी ऑप्शन होगा, ठीक है। Z effective effect, yes very good Shivay बच्चा, यहाँ पर जेड इफेक्टिव की ही बात हो रही है, शील्डिंग इफेक्ट में जेड इफेक्टिव को ही हम देखते हैं, तो उसी के कंसेप्ट के अकॉर्डिंग आपका लैंथेनाइड कंट्रैक्शन हो रहा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of bond do the transition metal elements form with themselves. अब ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स का आपस में किस टाइप का बॉन्ड बनता है? फोर डी सिमिलर, यस बच्चा फोर डी एंड फाइव डी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है जेड इफेक्टिव का। एंड शील्डिंग इफेक्ट भी बात करें तो लैंथेनॉइड कंट्रैक्शन की वजह से ही इनके एटॉमिक रेडिया ऑलमोस्ट सिमिलर रहते हैं। अब बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ, what type of bond do the transition metal elements form with themselves. इनका अपने साथ साथ जैसे कि एक एलिमेंट का दूसरे एलिमेंट के साथ कैसा बॉन्ड बनता है, आयनिक बॉन्ड, कोवेलेंट, कोऑर्डिनेट या फिर metallic. Very good Shivay, very good बच्चे, मेटालिक बॉन्ड बनाते हैं, very good Neeraj. Coordinate bond नहीं बच्चे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो कोऑर्डिनेशन में हम कंपाउंड में देखते हैं कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ देखो, यहाँ पर मेटालिक बॉन्ड बन रहा है क्योंकि ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स है, मेटल के एलिमेंट्स है, तो ये कैसा बनाएंगे बॉन्ड, ये क्या बॉन्ड बना रहे हैं, मेटालिक बॉन्ड बना रहे हैं। नहीं बच्चा, नो नीलू, नो अमृत बच्चे, डी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। देखो लो आयनाइजेशन एनर्जीज होती हैं क्योंकि लो आयनाइजेशन एनर्जीज हैं and have one और two electrons in their outermost energy level. Outermost energy subshell में इनके पास एक या दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स में, जिसकी वजह से ये क्या बनाते हैं, रीज़न यही है मेटालिक बॉन्ड बनाने का, क्योंकि एक या दो इलेक्ट्रॉन्स इनके आउटर शेल में होते हैं। एंड मेटालिक प्रॉपर्टीज भी जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स की होती हैं वो भी इसी वजह से होती हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। Electronic configuration of a transition metal element X in plus three oxidation state is argon three D five. What is the atomic number? तो यहाँ आपको बताना है हाई मेल्टिंग पॉइंट। बिल्कुल सही बात है बच्चा, हाई मेल्टिंग पॉइंट ही होता है। लेकिन अभी अब आप वापस से इस क्वेश्चन पर आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं हम। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ट्रांजिशन एलिमेंट्स की एक एक्स ट्रांजिशन एलिमेंट है जिसका प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है एंड उसकी आपको कॉन्फ़िगरेशन गिवन है आर्गन थ्री डी फाइव। अब आपको एटॉमिक नंबर बताना है इसका। प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है ये इलेक्ट्रॉन अपनी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, क्या एटॉमिक नंबर होगा? Twenty five, twenty six, twenty seven या फिर ट्वेंटी फोर? करेक्ट ऑप्शन बताएंगे इसका जल्दी से बच्चा। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स, twenty seven या फिर ट्वेंटी फोर। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक एलिमेंट एक्स है वो plus three oxidation. Very good Vasu, very good बच्चे। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। देखो पहले ही वो अपनी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है एंड उसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको ऑलरेडी गिवन है यहाँ पर आर्गन थ्री डी फाइव, यानी कि अब प्लस थ्री में है वो अपनी, तो यानी कि तीन इलेक्ट्रॉन्स उसने लूज किए हैं ना, तभी तो प्लस थ्री में आया। तो ये प्लस थ्री की थी उसकी, तो यानी कि आपको यहाँ पर क्या चीज़ देखनी है, एटॉमिक नंबर निकालेंगे अगर तो क्या आनी चाहिए, A argon and three D eight. अब थ्री डी एट आप सब देख लो कि किसकी होती है कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि मेटल की पहले जो कॉन्फ़िगरेशन थी वो क्या थी, argon three D eight. Three D eight किसकी होती है बच्चा, आयरन की। एटीन प्लस फाइव प्लस थ्री कितना है, ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स आपका एटॉमिक नंबर किसका होता है, आयरन का, एफ ई का, है ना। वेरी गुड, वेरी गुड शिवाय बच्चा, बिल्कुल सही आंसर है, वेरी गुड डी एस। तो बच्चा वेरी गुड राकेश, सबने सही आंसर दिया है इसका, वेरी गुड जुनैद, ठीक है, वेरी गुड अमृत, सबने सही आंसर दिया है। बी ऑप्शन आयरन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं। Generally transition metal elements form coloured salts due to the presence of unpaired electrons. तो बच्चा अब यहाँ आपको बताना है, very good Vasu, last question का आंसर बच्चा हमारा आयरन ही था। अब आपको बताना है कि transition elements mostly coloured salts बनाते हैं due to the presence of unpaired electrons. Reason उसका क्या है, unpaired electrons. Which of the following compounds will be coloured in solid state. अब आपको यहाँ बताना है, मैम ऑप्शन में कंफ्यूज हो गए हैं।
26। खुशी, वेरी गुड खुशी बच्चा, 26 आयरन आपका लास्ट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। ओके, अब आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री। यस शिवाय, लास्ट क्वेश्चन में बच्चा आपने यही देखा था कि आपको ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री गिवन थी एंड एलिमेंट का नाम बताना था, ठीक है। तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट से हम पहले उसका ओरिजिनल एटॉमिक नंबर निकालने की कोशिश करेंगे। वो हमारे पास क्या आया था, 26। तो 26 एटॉमिक नंबर किसका होता है, आयरन का, इसलिए करेक्ट ऑप्शन आपका क्या था क्वेश्चन में, डी पार्ट यानी आयरन था। अब इस क्वेश्चन पर मुझे जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे आंसर इसका कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स कलर्ड क्यों होते हैं। कलर्ड क्यों होते हैं ये तो आप सबको पता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन अब ये सारे कंपाउंड्स में से कौन सा कंपाउंड कलर्ड होगा वो बताना है बच्चा। A G two S O four, Z N F two, C U two C L two या फिर सी यू एफ टू। इनमें से बस इतनी सी चीज़ देख लेना आप कि किसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे। B option, very good Vasu, very good very good बच्चे, इसका बी ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर होगा, सी यू एफ टू, ठीक है। अब ध्यान से देखना, सी यू एफ टू में आपका कॉपर अपनी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है कॉपर के पास, कॉपर अपनी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है। देखो एटॉमिक नंबर उसका होता है 29, प्लस टू का मतलब क्या हो जाएगा 27, 27 का मतलब साफ साफ ये दिख रहा है एक ऑड नंबर है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएगा। तो ये जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है सॉलिड स्टेट में, यही रीजन है इसके कलर्ड होने का। वेरी गुड खुशी, नो शिवाय बच्चा, इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा सी यू एफ टू, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका C U F two. Okay very good Suryansh. आगे चलते हैं बच्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन है metallic radii of some transition metal elements are given below. अब आपको यहाँ बताना है कि मेटालिक रेडियाई इनमें से कुछ एलिमेंट्स के आपको ऑलरेडी गिवन है, which of these elements will have the highest density. अब बच्चे यहाँ बताना है इनमें से कौन से एलिमेंट की हाईएस्ट डेंसिटी होगी। हाईएस्ट डेंसिटी, डेंसिटी हम किस अकॉर्डिंग निकालेंगे वो आपको यहाँ पे अभी बताना है। यहाँ पर इस क्वेश्चन में डेंसिटी निकालने के बाद इसका करेक्ट आंसर आप मुझे बताएंगे। एंड रेडियाई आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, चार रेडियाई गिवन है आपको, आयरन के, कोबाल्ट के, निकल के एंड कॉपर के। हाईएस्ट डेंसिटी किसकी होगी जल्दी से बताएंगे बच्चा correct answer. D option, very good Vasu. तो बच्चे डी ऑप्शन ही इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। क्या निकालना था इसमें हमें, हाईएस्ट डेंसिटी। डेंसिटी आपका, आप सबको पता है डेंसिटी क्या होता है बच्चा, मास बाय वॉल्यूम, ठीक है। तो यानी कि डेंसिटी का फॉर्मूला आपका मास बाय वॉल्यूम होता है। एंड आप सबको पता है कि जैसे ही हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो जो मेटालिक रेडियाई है, लेफ्ट टू राइट जाने में मेटालिक रेडियाई की बात कर रही हूँ, मेटालिक रेडियाई डिक्रीज करता है, लेकिन मास क्या करता है, मास इंक्रीज करता है। तो जब मास इंक्रीज कर रहा है यानी डेंसिटी यानी मास बाय वॉल्यूम वो भी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, है ना। तो इसीलिए चारों ऑप्शंस में कॉपर इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि कॉपर सबसे एक्सट्रीम राइट में बिलोंग करता है, highest density small volume. Khushi very good, बिल्कुल सही बताया आपने बच्चा। वॉल्यूम उसकी कम होएगी, लेकिन यहाँ पर हम किसके अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, मास के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मास उसका ज़्यादा होगा तो डेंसिटी भी तो ज़्यादा होगी ना, ठीक है। तो इसीलिए ट्रांजिशन एलिमेंट्स में कॉपर एक्सट्रीम लाइट पर होने की वजह से उसकी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डेंसिटी होगी। Yes very good Suryansh, very good Shivay बच्चा, सबने सही कंसेप्ट लगाया है। मास इसका ज़्यादा होगा जिसकी वजह से डेंसिटी भी ज़्यादा होगी। आगे चलते हैं, which lanthanoid is most commonly used, कौन सा लैंथेनॉइड की सबसे ज़्यादा एप्लीकेशंस है। अब एप्लीकेशंस में ही उनका यूज़ आ जाता है, तो किसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, लैंथेनम, नोबेलियम, थोरियम या फिर सीरियम। करेक्ट आंसर बताएंगे इसका बच्चा जल्दी से मुझे, लैंथेनियम, नोबेलियम, थोरियम या फिर सीरियम। क्या करेक्ट आंसर होगा बच्चा? सबसे ज़्यादा यूज़ कौन सा होता है, यानी किसकी सबसे ज़्यादा एप्लीकेशंस है, थोरियम, लैंथेनियम, नोबेलियम या फिर सीरियम। जल्दी से बताएंगे बच्चा। Cerium, very good Khushi, C option. No बच्चा, सी ई आएगा, सीरियम, सीरियम सी ई इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपका, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। नो बच्चा, डी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका, सीरियम। यस खुशी, सीरियम। देखो सीरियम का मिस, सीरियम का आपका यहाँ पर एक अलॉय की तरह यूज़ किया जाता है। उसके बाद सीरियम ऑक्साइड का एक कैटलिस्ट की तरह भी यूज़ किया जाता है। उसके बाद फ्लैट स्क्रीन में भी सीरियम का यूज़ होता है। फिर सीरियम सल्फाइड एक नॉन टॉक्सिक कंपाउंड है जिसका एक रिच रेड कलर है एंड एज अ पिगमेंट उसे यूज़ करते हैं। तो देख सकते हो आप cerium, yes cerium, very good Vasu बच्चा। तो सीरियम की इतनी सारी एप्लीकेशंस है, इसीलिए सीरियम इसका करेक्ट आंसर है। आगे चलते हैं। Generally transition elements and their salts are colored due to the presence of unpaired electrons in the metal ions. Which of the following compounds are colored? अब यहाँ बताना है बच्चे कि इनमें से कौन से कंपाउंड्स आपके कलर्ड होंगे। ट्रांजिशन एलिमेंट्स एंड सॉल्ट्स उनके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ही कलर्ड होते हैं। तो कौन से कौन से कंपाउंड्स इनमें से कलर्ड है बच्चा? एक या एक से ज़्यादा ऑप्शन यहाँ करेक्ट है क्योंकि कंपाउंड्स पूछा गया है आपसे, यहाँ कंपाउंड्स पूछा गया है, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे कौन से वो कंपाउंड्स हैं जो कलर्ड होंगे। K M N O four, Cerium sulphate, titanium tetrachloride या फिर कॉपर क्लोराइड। जल्दी बताएंगे बच्चा करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। कलर्ड कंपाउंड्स कौन से होंगे? A option. Very good Junaid, very good Khushi, very good Shivay. बच्चे ए आंसर सबने करेक्ट दिया है, ए आंसर सबने करेक्ट दिया है। K M N O four, K M N O four potassium permanganate तो बिल्कुल कलर्ड होता है, पर्पल कलर का होता है। यस बच्चा, ग्रीन कलर का नहीं होता है, पर्पल कलर का होता है, ठीक है। आपको यहाँ पर नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, नो खुशी बच्चे देखो इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे तभी तो ये कलर्ड है ना, तो आपको इस क्वेश्चन में यही बताना है। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन तो बिल्कुल करेक्ट बताया सारे बच्चों ने। के एम एन ओ फोर तो बच्चा करेक्ट है, एक और ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें से, पर्पल कलर होता है। यस बच्चा, यस पर्पल कलर होता है। T I C L four, C U two C L two, C E S O four whole twice, charge transfer. हाँ बच्चा चार्ज ट्रांसफर के कंसेप्ट की वजह से ही इनमें कलर आता है, लेकिन अब कंपाउंड कलर्ड कौन सा होगा? C E S O four. Very good Suryansh बच्चा, वेरी गुड। एक और ऑप्शन इसका बच्चे, नो T I C L four नहीं होगा बच्चे, T I C L four नहीं कलर्ड होगा क्योंकि इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। तो दो ऑप्शन यहाँ पर आपके करेक्ट होंगे बच्चा, K M N O four and C E S O four whole twice, ठीक है। ए एंड बी ये दोनों ऑप्शन आपके करेक्ट हैं, ठीक है। यस खुशी, यस बच्चा, यस वासु। तो ध्यान, यानी कि के एम एन ओ फोर आपका कलर्ड होगा चार्ज ट्रांसफर की वजह से and not because of the presence of unpaired electrons, ठीक है। तो के एम एन ओ फोर आपका कलर क्यों है? के एम एन ओ फोर में चार्ज ट्रांसफर की वजह से है एंड दो रीजंस की वजह से कलर आते हैं बच्चा। एक रीजन होता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, दूसरा रीजन होता है चार्ज, चार्ज ट्रांसफर। तो यानी कि के एम एन ओ फोर की बात करें, अगर सी ई एस ओ फोर की बात करें, C S O four whole twice, तो इसमें भी चार्ज ट्रांसफर का ही कंसेप्ट है। एंड अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की बात हम इस क्वेश्चन में नहीं करेंगे, जैसे पिछला हमने क्वेश्चन देखा था उसमें हमने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से देखा कि कलर आ रहा था, यहाँ पर क्यों आ रहा है? चार्ज ट्रांसफर की वजह से। यस वेरी गुड खुशी बच्चा, वेरी गुड, ठीक है। ए एंड बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, D D transition, yes exactly. तो कलर चार्ज ट्रांसफर की वजह से येलो कलर का होगा and not due to the F F transition, D D transition की वजह से होगा। आगे चलते हैं next question, transition metal elements show magnetic moment. अब आपको पता है मैग्नेटिक मोमेंट का क्वेश्चन आ गया हमारे पास। Transition elements show magnetic moment due to spin and orbital motion. किसकी वजह से? के एम एन ओ फोर में no unpaired electron. Yes Suryansh, यहाँ पर चार्ज ट्रांसफर कॉम्प्लेक्स, जो चार्ज ट्रांसफर के कॉम्प्लेक्सेस होते हैं बच्चे, उनमें भी कलर होता है डी डी ट्रांजिशंस की वजह से। तो वही आपको इस क्वेश्चन में बताना था कि चार्ज ट्रांसफर की वजह से कौन से कंपाउंड्स कलर्ड है। तो K M N O four and C E S O four whole twice. तो transition metal elements show magnetic moment due to spin and orbital motion of electrons. Which of the following metallic ions have almost same spin only magnetic moment. अब आपको इनमें से बताना है कि किस कंपाउंड की same spin only magnetic moment होगी, किस कंपाउंड की same spin only magnetic moment. C option. नहीं बच्चा, दोबारा से क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। आपको मैग्नेटिक मोमेंट का क्वेश्चन पूछा गया है। Spin and orbital motion electrons का जो होता है उसकी वजह से मैग्नेटिक मोमेंट आता है। Which of the following metallic ions have almost same spin only magnetic moment. अब आपको यहाँ पर बच्चे दो कंपाउंड ऐसे बताने हैं जिनका same spin only magnetic moment होगा। Same spin only magnetic moment किसका होगा? सी एंड बी। नहीं बचा, सी एंड बी नहीं, chromium plus three, no chromium plus three. Yes बच्चा देखो, एक तो क्रोमियम प्लस थ्री का होगा, यस क्रोमियम प्लस थ्री का होगा एंड ए ऑप्शन का होगा C O plus two. No बच्चा, C O plus two and C R plus three, ये दो ऑप्शंस आपके करेक्ट ऑप्शन होंगे। इन दोनों का सेम, देखो सबसे पहले इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लेते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप सबको पता है same spin only magnetic moment कैसे आएगी जब दोनों के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सेम होंगे। तो जिन स्पीशीज के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपके सेम आएंगे उन स्पीशीज में ही same spin only magnetic moment होगा। C O two plus and C R three plus. Yes very good खुशी बच्चा, वेरी गुड, ठीक है, A and D. Okay okay बच्चा देखो अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, कोबाल्ट प्लस टू की क्या आती है, argon and three D seven. फिर जब लिखोगे तो कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे इसके, तीन। क्रोमियम प्लस टू की बात कर लें, आर्गन थ्री डी फोर, इनके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, चार। फिर एम एन प्लस टू की बात कर लें, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सेम। यस बच्चा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सेम होने चाहिए तभी उनका same spin only magnetic moment निकल के आएगा। आर्गन थ्री डी फाइव, अब इसके पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। क्रोमियम की बात करें, इसके फिर से थ्री डी थ्री यानी तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स निकल के आ गए, तो यानी कि इन दोनों के आपके क्या हो गए, सेम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो गए, इसलिए A and D correct option. Which of the following statements is incorrect. अब बच्चा इसमें से बताना है आपको कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Manganese has abnormally low boiling point, manganese का एबनॉर्मली लो बॉइलिंग पॉइंट है। Transition elements have low enthalpies of atomization, transition elements की एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन लो है, या फिर ट्रांजिशन एलिमेंट्स का सेम मेटालिक बॉन्डिंग है, उनमें उनमें मेटालिक बॉन्डिंग होती है, या फिर transition metals generally have high boiling point. Incorrect वाली बतानी है बच्चा, इनकरेक्ट वाली आपको जल्दी से बतानी है, इनकरेक्ट कौन सी है। जनरली हाई बॉइलिंग पॉइंट, ये तो करेक्ट स्टेटमेंट होगी वासु बच्चे। इनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है क्योंकि ये मेटल्स है, मेटल्स का हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, तो ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है, हमें बतानी है इनकरेक्ट। ए ऑप्शन नो बच्चा, नो शिवाय। देखो abnormally low boiling point manganese का है आपका, ठीक है, लेकिन आपका इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए, बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बच्चे, लो एंथैल्पीज ऑफ एटमाइजेशन, ठीक है।
लो एंथैल्पीज ऑफ एटमाइजेशन की बात कर लें, magnesium and titanium have abnormally low boiling points, ठीक है। मैंगनीज आएगा यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा ये करेक्शन है, मैंगनीज एंड टेक्टेनियम का एबनॉर्मली लो बॉइलिंग पॉइंट है। अब इसका कारण क्या है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड बन रहे हैं एटम्स के बीच में, तो इसी की वजह से इनकी एंथैल्पीज ऑफ एटमाइजेशन बहुत ज़्यादा हाई है, तो इसीलिए इसका यहाँ पर बात करें कि लो एंथैल्पीज इसने कह रखा है, तो इसलिए ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट होगा, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है बच्चा। ट्रांजिशन एलिमेंट्स की लो एंथैल्पीज ऑफ एटमाइजेशन नहीं होती खुशी, हाई होती है ना, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर आपका ये होगा, ये आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, बी ऑप्शन। यस मैम, गलती से डी कर दिया था, हाँ कोई बात नहीं बच्चा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। ओके मैम, मैंगनीज का तो ऑलमोस्ट हाई होता है ना, नहीं बच्चा, मैंगनीज का एंड टेक्टेनियम का एबनॉर्मली लो बॉइलिंग पॉइंट है, इसका रीज़न है कि उनमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड्स बन रहे हैं, ठीक है। इनका ये एक्सेप्शनल केसेस है, यहाँ पर मैंगनीज आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर एम एन मैंगनीज आएगा, ठीक है। तो मैंगनीज एंड टेक्टेनियम के लो बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, next question, electronic configuration of copper plus two is three D nine whereas that of C U plus one is three D ten, which of the following is correct. अब आपको यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, ठीक है। यस यस बच्चा, यस खुशी, आपने करेक्ट ऑप्शन लिखा एंड बिल्कुल सही ऑप्शन है वो, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कॉपर की आप प्लस कॉपर प्लस टू की आपकी थ्री डी नाइन है, कॉपर प्लस वन की थ्री डी टेन है। अब आपको बताना है कि इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है बच्चा। कॉपर प्लस टू ज़्यादा स्टेबल है या कॉपर टू लेस स्टेबल है, या फिर copper one and copper two दोनों ही इक्वली स्टेबल हैं, या फिर stability C U plus one and plus two की डिपेंड करती है nature of copper salts. A option. Very good बच्चा, very good, very good Khushi, very good Vasu. बच्चा कॉपर टू ज़्यादा स्टेबल है, कारण क्या है कॉपर टू ज़्यादा स्टेबल होने का, देख लेते हैं। देखो आपका कॉपर टू ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। देखो सिमेट्री डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर आपकी fully filled and half filled orbitals हमेशा ज़्यादा स्टेबल होते हैं दैन द इनकम्प्लीटली फिल्ड। तो सी यू टू आपका मोर स्टेबल है then the C you one, क्योंकि इसके पास प्लस टू का चार्ज है जो कि plus one copper plus one के चार्ज से तो क्या है कम हो जाएगा। एंड जो electron density and effective nuclear charge है, जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की बात कर रहे हैं एंड इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, वो किसके लिए ज़्यादा होगा, कॉपर टू के लिए। यस वेरी गुड, एग्जैक्टली खुशी बच्चा, यहाँ पर कॉपर प्लस टू आपका ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है, फुली फिल्ड डी ऑर्बिटल है, ठीक है। एंड उसकी एनर्जी ज़्यादा रिलीज हो रही है, जो आपकी हाई हाइड्रेशन एनर्जी है उसकी वजह से स्ट्रॉन्गर बॉन्ड्स बन रहे हैं, क्योंकि इनकी एक्सचेंज एनर्जी भी ज़्यादा होगी एंड जितनी एनर्जी एक्सचेंज की ज़्यादा होगी उतनी ही वो रिलीज होगी, उतना ही वो सिस्टम क्या बनेगा, ज़्यादा स्टेबल बनेगा। तो फुली डी ऑर्बिटल की वजह से सी यू प्लस टू आपका ज़्यादा स्टेबल है। आगे चलते हैं, the magnetic moment is associated with its spin angular momentum and orbital angular momentum. Spin only magnetic moment value of chromium plus three.
अब बच्चा क्रोमियम प्लस थ्री के लिए आपको स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू निकालनी है। सारे बच्चे बताएंगे इसको सॉल्व करके। मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला आप सबको पता है क्या होता है, under root N N plus two. N आपके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। Half filled configuration state, ma'am these type of questions will come in the CUET exam. Exactly बच्चा, मैं आपको उसी टाइप के क्वेश्चंस करा रही हूँ जिस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने के मैक्सिमम चांसेस होते हैं एंड इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है। हम उसी लेवल के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर रहे हैं जिसके आपके एग्जाम में आने के मैक्सिमम चांसेस है। प्लस प्रीवियस ईयर का भी बच्चा मैंने आपको पेपर सॉल्व करवाया था, तो आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट इसी लेवल के क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ठीक है। Yes, under root N into N plus two. तो बच्चा इसका करेक्ट ऑप्शन बताओ मुझे कैलकुलेट करके, two point eight seven B M या थ्री पॉइंट एट सेवन या थ्री पॉइंट फोर सेवन या थ्री पॉइंट फाइव सेवन, क्या करेक्ट आंसर आएगा जल्दी से बताओ बच्चा। हाँ बच्चा, आपके देखो डी Block Elements आपका बहुत मुश्किल चैप्टर नहीं है, ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ना बहुत ज़्यादा टिपिकल चैप्टर है, ठीक है। तो इससे आपके मोस्टली इसी लेवल के क्वेश्चंस आएंगे। थोड़े से हार्ड क्वेश्चंस इनऑर्गेनिक Chemistry में आपके पी ब्लॉक से बनते हैं एंड आपके कोऑर्डिनेशन से बनते हैं, ठीक है। डी एंड f Block से मोस्टली आपको कॉन्फ़िगरेशन के रिलेटेड क्वेश्चंस ही आते हैं, ठीक है। आगे तो बच्चा इसका करेक्ट ऑप्शन आपका बी ऑप्शन 3.87 होगा। देखो जब आप इसकी कैलकुलेशन करोगे, क्रोमियम प्लस थ्री गिवन था क्वेश्चन में, क्रोमियम प्लस थ्री यानी कि इसके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, तीन हो गए। तो under root three into three plus two को सॉल्व करोगे आप तो थ्री पॉइंट एट सेवन आ जाएगा। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके बच्चा, आगे चलते हैं। Highest oxidation state of manganese in fluoride is Mn plus four. Manganese fluoride में इसकी highest oxidation state plus four. Yes बच्चा, एग्जैक्टली खुशी, अंडर रूट फिफ्टीन को आप सॉल्व करोगे तो वही आपका करेक्ट आंसर है। लेकिन जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है is oxidizes in plus seven, highest oxidation state plus seven है, तो रीजन बताना है आपको, जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे इसका correct answer. Very good Vasu, very good Khushi बच्चा। तो बच्चा D option, very good Shivay. देखो बच्चा क्वेश्चन में पूछा क्या गया था, हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट मैंगनीज की फ्लोराइड में प्लस फोर है, लेकिन M N two O seven में क्या है, प्लस सेवन है, रीजन क्या है? तो इसमें से बच्चा करेक्ट आंसर आपका डी ऑप्शन होगा। कोवेलेंट कंपाउंड्स में फ्लोरीन सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड बना सकता है, लेकिन ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड बन सकता है। फ्लोरीन कभी भी डबल बॉन्ड नहीं बना सकता है, ठीक है, एंड ऑक्सीजन आपका डबल बॉन्ड बना सकता है, इसीलिए इसका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चा, करेक्ट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। रीजन क्या है, कोवेलेंट कंपाउंड्स फ्लोरीन के नहीं जो रीज़न है वो इसका ये है बच्चा कि जो फ्लोरीन है वो सिंगल बॉन्ड ही बना पाता है, बट ऑक्सीजन डबल बॉन्ड भी बना लेता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की वजह से। ठीक है बच्चा, आगे चलते हैं next question. Although zirconium belongs to 4D transition series and hafnium belongs to 5D transition series, even then they have similar physical and chemical properties. क्या रीज़न है बच्चा कि आपको जिरकोनियम एंड हॉफनियम की ट्रांजिशन सीरीज भी दोनों की अलग अलग हैं एंड उनकी फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज दोनों की पर सेम है। क्या रीज़न है कि क्यों सेम है? जल्दी से बताएंगे बच्चा करेक्ट आंसर। दोनों डी ब्लॉक के हैं या फिर दोनों के इलेक्ट्रॉन सेम है या फिर सेम एटॉमिक रेडियस है या फिर सेम ग्रुप के हैं दोनों पीरियोडिक टेबल के। क्या करेक्ट आंसर होगा बच्चे, जल्दी बताएंगे। Correct option D option. No बच्चा, क्वेश्चन में क्या लिखा है, एक फोर डी ट्रांजिशन सीरीज का है, एक फाइव डी ट्रांजिशन सीरीज का है, तो दोनों के पीरियोडिक टेबल में दोनों सेम ग्रुप में कैसे हो गए बच्चे? C option. Very good Shivay, very good Vasu, very good Khushi, very good Suryansh. बच्चे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अभी अभी मैंने आपको लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन बताया था कि सी ऑप्शन यानी लैंथेनॉइड कंट्रैक्शन इसका रीजन है कि एटॉमिक रेडियस इन एलिमेंट्स का सेम है। ठीक है, देखो 79 पिकोमीटर एंड 149 पिको 159 पिकोमीटर। ठीक है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है साइज में, तो इनके almost same physical and chemical property same atomic radius की वजह से हैं। आगे चलते हैं। In the form of dichromate, chromium plus chromium six is a strong oxidising agent in acidic medium, but MO अपनी मॉलिब्डेनम की बात करें तो वो प्लस सिक्स में यानी एम ओ ओ थ्री में एंड ये डब्ल्यू भी आपका प्लस सिक्स में स्टेबल है, तो ये डब्ल्यू ओ थ्री की बात करें कि डब्ल्यू डब्ल्यू ओ थ्री में इतना स्टेबल नहीं है, तो उसका रीज़न क्या है? करेक्ट ऑप्शन इसका आपको बताना है बच्चा। क्रोमियम अपनी प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन में ज़्यादा स्टेबल है इनके कंपैरिजन में, या फिर या फिर इसका क्या आंसर होना चाहिए कि मॉलिब्डेनम एंड डब्ल्यू ज़्यादा स्टेबल है क्रोमियम के कंपैरिजन में, या फिर हाइयर ऑक्सीडेशन स्टेट्स है हैवियर मेंबर्स के ग्रुप सिक्स ट्रांजिशन सीरीज की वो ज़्यादा स्टेबल है, या फिर lower oxidation states higher members की ग्रुप सिक्स ट्रांजिशन सीरीज की वो ज़्यादा स्टेबल है। क्या करेक्ट आंसर होना चाहिए इसका बच्चा? करेक्ट आंसर बताएंगे जल्दी से, इसका रीज़न बताना है आपको डाइक्रोमेट में, यानी कि इन कंपाउंड्स के डाइक्रोमेट का रीज़न बताना है आपको क्या होगा, क्यों स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सबसे ज़्यादा क्रोमियम ही क्यों सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। लेकिन अगर इन दोनों की बात करें तो ये भी तो अपनी प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में ही है ना, तो फिर इनके कंपैरिजन में क्रोमियम ही क्यों है इतना ज़्यादा स्टेबल? तो बच्चा देखते हैं इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होना चाहिए। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। देखो बच्चे, हम अगर इन दोनों की बात कर लेना तो ये ज़्यादा स्टेबल हैं, ये क्या है, ये ज़्यादा स्टेबल है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका बच्चे। क्रोमियम प्लस सिक्स के कंपैरिजन में ये आपके कंपाउंड्स क्या है, ज़्यादा स्टेबल हैं, ठीक है। Higher oxidation states of heavier members of group six are more stable. याद रखनी है ये चीज़ आपकी, यहाँ आपने यहाँ पर कि जो सी ऑप्शन में आपसे पूछा गया था वो गलत क्यों था, क्योंकि higher oxidation states heavier members में हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स क्या है ग्रुप सिक्स में बच्चे, वो ज़्यादा स्टेबल है, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल है। तो डी Block Elements की बात कर ले तो जो हैवियर एलिमेंट्स थे उनमें जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स थी वो हमेशा ज़्यादा स्टेबल रहती हैं। एंड इसीलिए अगर बात करें एमओ की एंड डब्ल्यू की तो ये ज़्यादा स्टेबल हैं। एंड जब ये ज़्यादा स्टेबल है क्रोमियम के कंपैरिजन में, इसीलिए क्रोमियम क्या है, डाइक्रोमेट की फॉर्म में एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है एसिडिक मीडियम में। देखो जो चीज़ स्टेबल होगी वो इलेक्ट्रॉन्स रिलीज ही नहीं करना चाहेगी ना, तो ये दोनों स्टेबल है इसीलिए ये इलेक्ट्रॉन रिलीज ही नहीं करना चाहेंगे। पर क्रोमियम अपनी प्लस सिक्स में स्टेबल नहीं है, वो प्लस थ्री में ज़्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेगा। रिलीज करेगा मतलब एसिडिक मीडियम में एक स्ट्रॉन्गर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, ठीक है। तो इसीलिए बच्चा इसका करेक्ट ऑप्शन आपका क्या होगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके बच्चा, हाँ बी एंड डी। तो बच्चा बी में आपको इसका रीज़न आपको समझ में आ गया होगा, मेन कंसेप्ट यही था, क्रोमियम ज़्यादा स्टेबल नहीं था उन दोनों के कंपैरिजन में। Which of the following ions show highest spin only magnetic moment value. Okay बच्चा, बस ये आपका क्लास खत्म ही होने वाला है, बस थोड़े से क्वेश्चंस रह रहे होंगे, आई थिंक टू फोर क्वेश्चंस रह रहे होंगे बस। तो आपको बताना है इनमें से कौन से आयंस का higher spin only magnetic moment value होगा, हाईएस्ट किसका होगा, आयरन का, कोबाल्ट का, मैंगनीज का या फिर टाइटेनियम का। Highest spin only magnetic moment value किसका होना चाहिए? तो इसमें भी हम क्या निकालेंगे, मैग्नेटिक मोमेंट निकालेंगे, ठीक है। तो मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है आपको इसमें, ठीक है। तो बच्चा manganese plus two and iron plus two की बात कर ले, manganese plus two and iron plus two की सबसे ज़्यादा हाई होगी। देखो टाइटेनियम प्लस थ्री की कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे क्या आएगी, three D one, and titanium plus three की थ्री डी वन, फिर एम एन प्लस टू की देख लो यहाँ पर थ्री डी फाइव है, फिर आयरन प्लस टू की निकालोगे तो थ्री डी सिक्स आएगी, कोबाल्ट प्लस थ्री की क्या आएगी हमारी थ्री डी सिक्स फिर से। तो यानी कि जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है वो किस में ज़्यादा हाई है, सी ओ प्लस थ्री में वो ज़्यादा हाई है। इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि यहाँ पर पेयर अप कर जाते हैं, किस में पेयर अप कर जाते हैं, टी टू जी में इलेक्ट्रॉन्स आपके पेयर अप कर जाते हैं, इसीलिए सिर्फ iron plus two and M N plus two ही higher spin magnet spin only magnetic आपके शो करते हैं। F E plus two, yes exactly बच्चा, एग्जैक्टली खुशी, M N M N plus two and F E plus two की ही आपकी हाई वैल्यूज होती है सी एफ एस ई की। ओके बच्चा, आगे चलते हैं। Which of the following will not act as an oxidising agent? जल्दी से बताओ बच्चा, कौन सा इनमें से करेक्ट, कौन सा इनमें से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा? W O three, C R two O four, M O O three या फिर सी आर ओ थ्री।
जल्दी बताएंगे बच्चा कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा। पिछले क्वेश्चन से रिलेटेड क्वेश्चन है, अभी अभी क्रोमियम का, एंड अभी जो हमने क्रोमियम वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था ना बच्चा, बिल्कुल उसी से ही रिलेटेड क्वेश्चन है ये, वही सेम कंसेप्ट लग रहा है। कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं है? दो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐसे हैं जो इसमें नहीं होते हैं बच्चे। नहीं नहीं देखो कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा। C R two O four minus तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, क्योंकि क्रोमियम आपको अभी मैंने आपको बताया था कि क्रोमियम अनस्टेबल है अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट में, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में क्रोमियम अनस्टेबल है, इसीलिए वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है। तो बच्चे ए एंड बी ऑप्शन की बात, डी ऑप्शन ये तो आपके नहीं हो सकते क्योंकि ये एक अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं। क्वेश्चन में बताना है कौन से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स नहीं हैं, तो देखो बी एंड डी होगा, बी एंड सी इसके करेक्ट आंसर होंगे। वही सेम कंसेप्ट बचा, ये दोनों कंपाउंड्स हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स में स्टेबल हैं, क्योंकि ये स्टेबल है इसीलिए ये ऑक्सीडेशन स्टेट्स, इन ऑक्सीडेशन स्टेट्स में ये कंपाउंड स्टेबल है, इसीलिए ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेंगे क्योंकि ये इन ऑक्सीडेशन स्टेट्स में स्टेबल है। वही सेम कंसेप्ट आपका यहाँ पे लग रहा है। ओके बच्चा, transition metal elements form binary compounds with halogens. Transition metal elements binary compounds बना रहे हैं हैलोजेंस के साथ। Which of the following elements will form M F three type complexes? ठीक है, M F three type complexes इनमें से कौन से ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैलोजन के साथ बनाएंगे? कॉपर, निकल, कोबाल्ट या फिर क्रोमियम। दो में एक या दो आंसर्स इसके करेक्ट होंगे क्योंकि यहाँ पर एलिमेंट्स पूछा गया है, एक से ज़्यादा करेक्ट आंसर होगा। जल्दी से बताएंगे बच्चा इसका answer. Transition elements binary compounds halogens के साथ कौन से टाइप के बनाते हैं एम एफ थ्री में? क्रोमियम बना सकता है या कोबाल्ट बना सकता है? B option, very good Khushi, very good बच्चे। दो ऑप्शंस करेक्ट हैं, कोबाल्ट एंड क्रोमियम। आपने ये देखे हैं कितने कॉमन है। सी ओ एफ थ्री तो बन ही नहीं सकता, सी यू एफ थ्री भी बहुत कॉमन नहीं है ना, एन I F three ना C R F three and C O F three, सिर्फ ये दोनों आपके बन सकते हैं एंड ये स्टेबल भी हैं, लेकिन कॉपर एंड निकल के ऐसे हैलोजन्स के साथ कंपाउंड नहीं बन सकते, क्रोमियम के एंड कोबाल्ट के ही बनते हैं, इसलिए ए एंड बी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Which of the following is not a condition for the complex salt formation? जल्दी बताएंगे बच्चा, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट फॉर्मेशन के लिए इनमें से कौन सी कंडीशन नहीं है सही? कॉम्प्लेक्स सॉल्ट बनना है तो क्या कंडीशन सही नहीं है? स्मॉल साइज होना चाहिए, higher nuclear charge, availability of the vacant d orbitals या फिर वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स। जल्दी बताएंगे बच्चा क्या करेक्ट आंसर है, कौन सी कंडीशन कॉम्प्लेक्स सॉल्ट फॉर्मेशन के लिए नहीं है सही?
Variable oxidation states, D option. No बच्चा, डी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। कॉम्प्लेक्स सॉल्ट फॉर्मेशन के लिए ऑक्सीडेशन स्टेट वेरिएबल नहीं होनी चाहिए, लेकिन कॉम्प्लेक्स सॉल्ट फॉर्मेशन के लिए ये तीन कंडीशंस पूरी होनी चाहिए आपकी। एटॉमिक साइज आपका स्मॉल होना चाहिए, आपकी चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होनी चाहिए एंड बॉन्ड आपका स्ट्रॉन्गर उसी की वजह से होगा। हायर द न्यूक्लियर चार्ज, जितना ज़्यादा बच्चा न्यूक्लियर चार्ज होगा उतना ज़्यादा चार्ज डेंसिटी होगी, जितना हाई न्यूक्लियर चार्ज उतनी ज़्यादा चार्ज डेंसिटी एंड उतना ही स्ट्रॉन्ग आपका बॉन्ड होगा। डी ऑर्बिटल की अवेलेबिलिटी बहुत फेवरेबल है, लेकिन वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स की ये चीज़ फेवरेबल नहीं होती है, ठीक है। ये कंडीशन नेसेसरी नहीं है कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए कि वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट हो, ठीक है। अगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक नेसेसरी कंडीशन ये नहीं है, इसके बिना भी कॉम्प्लेक्स बन सकता है। ओके बच्चा, आगे चलते हैं। जैसे कि जिंक है, जिंक के भी ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स में कॉम्प्लेक्सेस वो बनाता है, लेकिन जिंक की वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं होती। The oxidation state of nickel in N I C O four, अब ये तो बहुत आसान है बच्चा, जल्दी बताओ इसका आंसर। निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट बतानी है आपको एन आई सी ओ फोर में, क्या करेक्ट ऑप्शन होगा? जीरो, टू, थ्री या फोर? जल्दी बताओ बच्चा, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, बहुत सिंपल है ये तो, जल्दी बताएंगे। जीरो, टू, थ्री या फोर, क्या होगी ऑक्सीडेशन स्टेट निकल की? निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट बतानी है आपको। जीरो है, टू है, थ्री या फोर है। नो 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 बच्चा, नो फोर, नो शिवाय नहीं होगी, नो शिवाय फोर नहीं होगी। N I C O whole four. किस तरह निकालते हैं बच्चे ऑक्सीडेशन स्टेट? थ्री नहीं बच्चा, देखो जिसकी निकालनी होती है उसको एक्स मान लेते हैं। सी ओ की कार्बोनिल की, कार्बोनिल की बच्चे ऑक्सीडेशन स्टेट इस लिगेंड की जीरो होती है, कार्बोनिल का चार्ज लिगेंड का जीरो होता है, ठीक है, इसीलिए इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आपकी जीरो ही आएगी। निकल अपनी जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है बच्चे, जीरो में, जीरो में, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? जीरो ही होगा। देखो अब ये इसके रिएक्शंस भी आपको यहाँ पर दे रखे हैं, तो ये जीरो होगा बच्चा, न्यूट्रल कंपाउंड है, ठीक है। आगे चलते हैं। The outer electronic configuration of chromium is, अब क्रोमियम की आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बतानी है। यस बच्चे, कार्बोनिल न्यूट्रल कंपाउंड है, न्यूट्रल लिगेंड है आपका। अब आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्रोमियम की बतानी है, four S one three D five, four S two three D four, four S zero three D six या four S two three D five. जल्दी बताओ बच्चा क्या करेक्ट आंसर होगा। Yes Vasu very good, zero सही आंसर था इसका बच्चे, जीरो सही था। Four S one three D five, four S two three D four, four S zero three D six या four S two three D five. Chromium का बताना है outer configuration, A option. Very good Vasu, very good. Four S one three D five exactly बच्चा, four S one three D five ही क्रोमियम की कॉन्फ़िगरेशन होती है, ठीक है।
जैसे इलेक्ट्रॉन फोर एस में जंप करता है तो वो three D three D four होती थी, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन एस से कहाँ पे आया, थ्री डी में आया। क्रोमियम एंड कॉपर के एक्सेप्शंस हैं, ठीक है। वैसे तो थ्री डी फोर थी पर थ्री डी फाइव कैसे हुई, एक इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल से जंप करके आ गया, ठीक है। तो इसीलिए स्टेबल वाली कौन सी होगी इसकी, four S one and three D five, क्योंकि थ्री डी फाइव हाफ फील्ड की वजह से ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। हाँ बच्चा, हाफ फील्ड की वजह से थ्री डी फाइव ज़्यादा स्टेबल है, एग्जैक्टली खुशी, ना कि ये स्टेबल है, ठीक है। आगे चलते हैं, which ion gives coloured solution. अब बताना है बच्चा कौन सा आयन कलर्ड सॉल्यूशन देगा इसमें से, जल्दी बताएंगे बच्चे कौन सा आयन कलर्ड सॉल्यूशन देगा, A G plus, F E two plus, copper plus या फिर जिंक टू प्लस, कौन सा कलर्ड सॉल्यूशन देगा, जल्दी बताएंगे इसका आंसर। तो देख लेते हैं बच्चा, एफ ई प्लस टू आपको क्या देगा, कलर्ड कॉम्प्लेक्स देगा। देखो सी यू प्लस की कॉन्फ़िगरेशन देखो, इसमें भी सारे पेयर्ड आ रहे हैं। फिर जिंक प्लस टू की देखोगे थ्री डी टेन थी, कॉपर प्लस टू की तो फुली फिल्ड है, जिंक प्लस टू की भी three D ten fully filled है, फिर फोर डी टेन इसके भी सारे अनपेयर्ड हैं। अब जहाँ पर अनपेयर्ड होंगे F E plus two correct answer होगा इसका बच्चा। Very good Neeraj, very good Vasu बच्चे, डी ऑप्शन करेक्ट है। आयरन प्लस टू, ये इसमें बहुत सारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं जिसकी वजह से ये कंपाउंड कलर शो करता है। Exactly Shivay, very good. F E plus two में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, बाकी सारे आयंस में आपके पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसीलिए एफ ई प्लस टू में आपके डी डी ट्रांजिशंस आएंगी एंड यहाँ पर आपको कलर देखने को मिलेगा। Okay, paramagnetism is paramagnetism is a property of, अब जल्दी से बताना करेक्ट आंसर। पैरामैग्नेटिज्म जो है वो किसकी प्रॉपर्टी है, कंप्लीटली फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक सबशेल्स की, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की, नॉन ट्रांजिशन एलिमेंट्स की या मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स की। करेक्ट आंसर बताएंगे इसका सारे बच्चे, पैरामैग्नेटिज्म किसकी प्रॉपर्टी है, पैरामैग्नेटिज्म बताना है, डी डी ट्रांजिशन। यस बच्चा, लास्ट क्वेश्चन में आयरन कलर डी डी ट्रांजिशन की वजह से ही दे रहा था। B option, very good, very good Khushi बच्चे। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ही बच्चा वो रीजन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ही क्या आता है, पैरामैग्नेटिज्म। उन्हीं स्पीशीज को हम पैरामैग्नेटिक बोलते हैं जो आपकी कैसी होती है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाली स्पीशीज होती हैं, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड भी उसी तरह से हम निकालते हैं अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की हेल्प से। Yes Rakesh, yes Shivay, exactly बच्चा बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। Which transition metal element has the highest density? Highest density किसकी होगी? ओस्मियम, स्कैंडियम, लैंथेनियम, जिंक, किसका क्या करेक्ट आंसर होगा? Diamagnetic paired. Yes Vasu, diamagnetic वो स्पीशी होती है जिसमें सारे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, पैरामैग्नेटिक वो होती है जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स की हाईएस्ट डेंसिटी इसमें से किसकी होगी? ओस्मियम, जिंक, स्कैंडियम या लैंथेनम? जल्दी बताएंगे बच्चा करेक्ट आंसर इसका।
सी ऑप्शन। नो बच्चा, नो नो बच्चा, नहीं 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 बच्चा, जिंक भी नहीं है। देखो ऑस्मियम होगा इसका correct answer, osmium correct answer होगा इसका। मास पर वॉल्यूम, डेंसिटी क्या होती है? मास पर वॉल्यूम। देखो इसकी डेंसिटी होती कितनी है वैसे? 22.59 होती है। हाईएस्ट डेंसिटी इसकी है, सारे जो भी नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डेंसिटी इसकी ऑस्मियम की है, ठीक है, क्योंकि the mass is packed into a very small volume, therefore the fractional value which give density is quite large. अब यहाँ पर वॉल्यूम का कंसेप्ट है, यहाँ पर वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम हो गई तो डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी। एग्जैक्टली खुशी, ओस्मियम इसका करेक्ट आंसर है। वेरी गुड बच्चे। Which transition metal shows highest oxidation state? सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट इसमें से किसका है? स्कैंडियम का, टाइटेनियम का, ऑस्मियम का या जिंक का? सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट एग्जैक्टली बच्चे वासु, सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट हाईएस्ट ओस्मियम का होता है। तो इसका करेक्ट आंसर बताएंगे जल्दी से, किसका हाईएस्ट है? ऑस्मियम का, जिंक का, स्कैंडियम का या टाइटेनियम का? ऑस्मियम का। एग्जैक्टली दोनों क्वेश्चंस में सेम कंसेप्ट कहीं ना कहीं लग रहा है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है बच्चा। ऑस्मियम, ऑस्मियम का सबसे हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है ऑस्मियम की, 76 है इसका एटॉमिक नंबर, तो ठीक है। स्कैंडियम की आप देख सकते हो मैक्सिमम प्लस टू है ऑक्सीडेशन स्टेट। टाइटेनियम की भी आप देख सकते हो plus three and plus four maximum है। ऑस्मियम की एट वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है five d six, six s two, तो eight maximum oxidation state plus eight तक जाती है। एंड ऑस्मियम इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जिंक की क्या है? प्लस टू, तो इसीलिए करेक्ट ऑप्शन इसका क्या होगा? ऑस्मियम प्लस एट तक शो करता है। यस शिवाय। चलो, which of the following oxide of chromium is amphoteric in nature? अब बच्चे आपको बताना है एम्फोटेरिक कौन सी ऑक्साइड का नेचर है, एम्फोटेरिक। फिर एम एन का, यस एग्जैक्टली शिवाय, ऑस्मियम के बाद फिर मैंगनीज प्लस सेवन तक दिखाता है। C R O, C R two O three, C R O three या फिर सी आर ओ फाइव, किसका एम्फोटेरिक नेचर है? एम्फोटेरिक नेचर यानी कि जिसमें acidic as well as basic दोनों प्रॉपर्टीज होंगी जिस ऑक्साइड में। जल्दी बताएंगे बच्चा करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? तो देखो बच्चा इसका करेक्ट ऑप्शन आपका बी ऑप्शन होगा, सी आर टू ओ थ्री आपका एम्फोटेरिक का है, क्योंकि C R O minus basic है and C R O three minus acidic nature का है। एंड बात करें अगर सी आर ओ फाइव की तो ये बहुत ही अनस्टेबल है इंक्रीजिंग ऑक्सीडेशन की वजह से, एंड जो एसिडिक कैरेक्टर है इसका वो इंक्रीज कर जाता है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं, which compound of chromium is widely used in tanning of leather? कौन सा कंपाउंड क्रोमियम का लेदर की टैनिंग में यूज होता है? C R C L three, C R two O three, C R O two C L two या K two S O four dot C R two S O four whole thrice dot twenty four H two O. जल्दी बताएंगे बच्चा correct answer. Tanning of leather में कौन सा कंपाउंड यूज होता है?
तो देखो बच्चा डी ऑप्शन करेक्ट होगा। लेदर की टैनिंग में हमेशा इसको यूज़ किया जाता है, यानी किसको, क्रोमियम को यूज़ किया जाता है। एंड इसको हम ट्राइवेलेंट प्लस थ्री से प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन हेक्सावेलेंट तक भी ये जा सकता है। एंड सी आर प्लस थ्री को टैनिंग के लिए, डी एसिडिफिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। वेजिटेबल रिटेनिंग के लिए भी इसको यूज़ करते हैं। एंड इसको नेचुरल एंड एजेड सैंपल्स के एनालाइजिंग में भी यूज़ किया जाता है। टैनिंग ऑफ लेदर में ये मेनली यूज़ किया जाता है। क्रॉस लिंकिंग कोलेजन फाइबर से, तो याद रखना है बस ये वाला जो आपका कंपाउंड है क्रोमियम का, इसको हम टैनिंग के लिए यूज़ करते हैं। डी ऑप्शन एग्जैक्टली इसका करेक्ट आंसर है। Which of the following has the highest atomic number? अब बच्चे हाईएस्ट एटॉमिक नंबर बताएंगे किसका है, कैडमियम, लैंथेनम, स्कैंडियम या टाइटेनियम। जल्दी बताएंगे बच्चा किसका हाईएस्ट एटॉमिक नंबर होगा, एटॉमिक नंबर हाईएस्ट। बच्चे एटॉमिक नंबर हाईएस्ट नहीं बच्चा, एलम नहीं, एलम का फॉर्मूला नहीं होता वो बच्चा, क्रोमियम का कॉम्प्लेक्स है वो। कैडमियम, कैडमियम एलम में एल्यूमिनियम भी होता है बच्चा, एल्यूमिनियम उसमें नहीं था, उसमें पोटेशियम एंड क्रोमियम का कॉम्प्लेक्स था। कैडमियम, लैंथेनम, स्कैंडियम या टाइटेनियम, क्या करेक्ट आंसर होगा इसका बच्चे? Lanthanum, D option. Very good Vasu, very good Neeraj. तो बच्चे इसका डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, लैंथेनम। देखो लैंथेनम में जैसे जैसे डाउन द ग्रुप जा रहे हैं एटॉमिक नंबर बढ़ता जा रहा है। स्कैंडियम, टाइटेनियम ये सारे, कैडमियम ये सब थ्री डी सीरीज के हैं। लैंथेनम आपका फोर डी सीरीज में है, तो लैंथेनम का ही हाईएस्ट एटॉमिक नंबर होगा। Exactly Shivay, very good Neeraj. ठीक है बच्चा, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। Why there is an increase in the atomic radius of transition elements at the end of the period. अब आपको बताना है कि एटॉमिक रेडियस में एकदम से इतना इंक्रीज क्यों आता है ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स के एंड पीरियड के बिल्कुल एंड में। Increase electron electron repulsions, decrease electron repulsions या इंक्रीज इन न्यूक्लियर चार्ज या increase in atomic charge. Size क्यों बढ़ जाता है, साइज का बताना है बच्चा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। साइज एकदम से एंड में जाते ही, पीरियड के एंड में जाते ही, पीरियड है ध्यान से देखो, पीरियड की बात कर रहे हैं, पीरियड के एंड में जाते ही ट्रांजिशन एलिमेंट्स में साइज क्यों बढ़ जाता है। बी ऑप्शन नहीं बचे, नो बच्चा, इसका करेक्ट ऑप्शन आपका बी ऑप्शन नहीं है। देखो बच्चा इसका करेक्ट ऑप्शन है A option, increase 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 electron electron repulsions. अब देखो मान लो इलेक्ट्रॉन्स हैं दो, उनके आपस में रिपल्शन हो रही है, वो क्या करेंगे, दूर दूर जाएंगे। दूर दूर जाएंगे का मतलब कि साइज बढ़ेगा ना, तो साइज बढ़ने का कारण क्या है कि जैसे जैसे इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स आगे बढ़ते जा रहे हैं बढ़ते जा रहे हैं, तो उनमें भी तो रिपल्शन होगा ना लास्ट के शेल्स के इलेक्ट्रॉन्स में। तो जो रिपल्शन है, अब वो रिपल्शन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स दूर दूर होने लगेंगे, दूर दूर होंगे यानी एक्सपैंड करेगा न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन्स की जो शेल्स हैं, न्यूक्लियस के बाहर जो इलेक्ट्रॉन की शेल्स है वो एक्सपैंड करेंगी। एक्सपैंड करेंगी का मतलब क्या होगा, साइज बढ़ जाएगा। ओके बच्चा, okay Vasu, okay Neeraj, yes exactly A option इसका, यस शिवाय बच्चा, यस नीरज, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। रिपल्शन की वजह से वो दूर दूर होने लगेंगे, यानी साइज बढ़ जाएगा। तो यानी कि देख लो इंक्रीज इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शंस की हम बात कर रहे थे। देखो जैसे ही पीरियड के एंड में जाते हैं तो बच्चा इंक्रीज इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन जो है, जो नई नए इलेक्ट्रॉन सेम ऑर्बिटल में ऐड होते जा रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, जो अट्रैक्टिव फोर्स है इंक्रीज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की वजह से वो बढ़ रही है। एग्जैक्टली जेड इफेक्टिव, यस बच्चा, यस वासु, जेड इफेक्टिव वाला कंसेप्ट ही है यहाँ पर। इसकी वजह से एक्सपेंशन हो जाता है इलेक्ट्रॉन।